ओम गणेशा ये नमहा आज हम अमावस्या और पोड़निमा जो की दो बहनों की कता है इसे सुनेंगे उससे पहले यदि आपने मेरे चानल को लाइक शेर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर दीजे और बेल बटन को भी प्लीज प्रेस कर दीजे एक राज्य में एक राजा और उसकी रानी रहते थे जिनकी चार संताने थी दो लड़के और दो लड़की एक लड़की का नाम पोड़निमा था और दूसरी लड़की का नाम अमावस्या था पुर्णिमा घर के कामों में निपुन्ट थी और घर का पूरा काम किया करती थी और साथ ही भगवान की पूजा अर्चना भी किया करती थी इसके अतिरिक्त बह गौ माता की सेवा भी किया करती थी और उसकी दूसरी बहन अमावस्या ना ही अपने घर का काम काज किया करती थी ना ही भगवान की पूजा अर्चना किया करती थी और ना ही गौ माता की सेवा किया करती थी पूर्णिमा सर्वगुन संपन्न थी फिर भी राजा और रानी अपने दोनों बेटों तथा पुत्री अमावस्या को ही प्यार किया करते थे और वह पुर्णिमा से प्यार नहीं करते थे, उसके साथ भेधभाव किया करते थे राजा के चारो पुत्र और पुत्री धीरे धीरे बड़े हो रहे थे जब वे बड़े हो गए, राजा ने अपने दोनों पुत्रों का विबाह योग्य कन्याओं के साथ कर दिया और इसके बाद रानी ने राजा से कहा कि अब दोनों ही पुत्रियों का विबाह भी योगिल वर के साथ कर दू इन दोनों का विबाह भी करा दू लेकिन पुत्रिया मवस्या का विबाह किसी बड़े खांदान में ना कराना और पुर्णिमा का विबाह किसी गरीब परिवार म और गाएं की सेवा करना ही पसंद है अब रानी ने राजा को दोनों पुत्रियों का रिष्टा तै करने के लिए भीज दिया राजा ने अपने पड़ोसी राज्य में जाकर वहां के राजा के पुत्र से अमावस्या का रिष्टा तै कर दिया और वहीं पास के गाउं में जाक एक गरीब परिवार के लड़के से पुत्री पूर्णिमा का रिष्टा भी तै कर दिया यह सारी बात जानकर राजा ने अपनी रानी को बतलाया तो रानी यह सोचने लगी कि अब देखते हैं कि भागवान इसकी मदद कैसे करते हैं यह बहुत ही पूजा पाट करती है और भा कामों में उनका हाथ भी पटाती थी यहीं उनकी दूसरी बहन अमावस्या उन पर अपना रोब जमाती थी और घर का कोई काम नहीं करती थी कुछ समय बीच जाने के बाद दोनों पुत्रियों का विभा हो गया और राजा और रानी के विभा के बाद अपनी दोनों पुत्र को विदाई देते हैं विदाई देते समय राजा और रानी पुत्री अमावस्या को बहुत सारा धन दौलत देख विदा करते हैं और पुर्णिमा को भी कुछ भी नहीं देते खाली हाथ अपने घर से ही विदा कर देते हैं इसके बाद दोनों बहने अपने अपने ससुराल को चली जाती हैं कुछ दिन बीट जाते हैं और एक दिन अमावस्या और अपने घर पर शिव जी की कता रखती है जिसमें वह सभी गाउं वालों को निमंतरन देती है और अपनी बेहन पुर्णिमा को नहीं बुलाती जब गाउं की सभी औरते अमावस्या के यहां जाती हैं तो वह सब यह द्रिश्य देख कर पुर्णिमा अपने घर के दर्वाजे पर बैट कर यह देख रही होती है तब वहां से गुजर रही औरते पुर्णिमा से कहती हैं कि तुमारी बहन के घर यहां शिवजी की कथा रख क्या तुम नहीं चलोगी पुर्णिमा ने कहा मुझे निमंत्रन नहीं आया है मैं नहीं जा सकती सभी गाउं की औरतों ने पुर्णिमा से कहा बुलाया नहीं तो क्या हुआ भागवान शिव की कथा है तुम हमारी साथ चलो गाउं के सभी औरतों की बात मान कर पुर्णिमा अब ही उनके साथ भागवान शिव की कथा में अमावस्या की घर चली जाती है तब अमावस्या की नजर पूर्णिमा पर पड़ती है तो वह कहती है कि तुम यहां कैसे चली आई मैंने तो तुम्हें बुलाया ही नहीं था खेर कोई बात नहीं अब तुम आ ही गई हो तो चु पूर्णिमा बार बार भागवान शिव से यही कहती रहती है इतने में शिव कथा पूर्ण हो गई और अमावस्या भागवान का प्रशाद बांटने लगी बह सभी लोगों को प्रशाद देती है लेकिन पूर्णिमा को वहां प्रशाद नहीं देती है और पूर्णिमा बि गर को लोट जाती है रास्ते में वही है सोचने लगी कि यदि मेरे बच्चे कथा का प्रशाद मांगेंगे तो उन्हें में क्या जवाब दूँगी उसने सोचा ही था कि उसके अपने माई के अपने भाई और भौजाई के यहां जाएगी और वहां जाते समय वहां बच्चों पती ने कहा ठीक है और कुछ समय के बाद पुर्णिमा अपने माई के के लिए रवाना हो गई चलते चलते रास्ते में एक चबूतरा आया जिस पर तुलसी का पौधा लगा हुआ था उस चोधरी पर एक बुढ़ी अम्मा बैठी हुई थी वह कोई और नहीं साक्षात तु तुम कौन हो और कहा जा रही हो पुर्णिमा ने अपना परिचे देते हुए कहा परिचे देने के बाद बुढ़ी ओरत ने पुर्णिमा से कहा कि यहां तुलसी का पौधा सूख रहा है इसमें थोड़ा सा पाने डाल दो और इस चबूतरे की भी साफ सफाई कर दो जिससे म मुझे थोड़ी ठंडक मिलेगी पुर्णिमा ने कहा कि ठीक है मा मैं तुलसी में पाने डाल देती हूं और यहां की साफ सफाई भी कर देती हूं पुर्णिमा ने साफ सफाई करने के बाद बुढ़ी अम्मा को भी नहला दिया और बुढ़ी अम्मा की भी सेवा की और उनक साते समय मुझ से मिलते हुए जाना पुर्णिमा ने बुढ़ी अम्मा से कहा ठीक है माता जी मैं जाती हूँ वापे साते वक्त आप से मिलते हुए ही जाऊंगी कुछ समय आगे चलने के बाद एक शिव मंदिर आया वहाँ पर उसने एक बुढ़े बाबा मिले जो की मंदिर के बाहर बैठे हुए थे बह कोई और नहीं साक्षात भूले ना थी थे जिनोंने पुर्णिमा से कहा कि कहा जा रही हो बेटी तुम कौन हो तब पुर्णिमा ने अपना पूरा परीचे दिया और उस बुढ़े बाबा ने पुर्णिमा से कहा इस चबूत्रे की और इस मंदिर की सफाई कर दो तब पूर्णिमा ने मंदिर की और चबूत्रे की सफाई कर दी और वहां पर पूजा पाठ अर्चना भी की और साफ सफाई पूजा अर्चना करने के बाद उन्होंने बुड़े बाबा को भी नहला दिया और उसने कहा कि बाबा और कोई काम हो तो बतलाइए तब बुढ़ी बाबा ने कहा कि नहीं बेटी अब तुम जाओ वापस आते वक्त मुझ से मिलते हुए जाना। पुर्णिमा ने कहा ठीक है बाबा मैं जाती हूँ वापस आते वक्त आपसे मिलते हुए ही घर को जाओंगी। आगे चलते चलते कुछ दूरी पर चलने के बाद पुर्णिमा को एक काली जी का मंदिर दिखा वहाँ भी एक बुढ़ी अम्मा चबूतरे पर ही बैठी हुई थी। उस बुढ़ी औरत ने भी पुर्णिमा से कहा कि बेटी तुम कौन हो कहा जा रही हो तब पुर्णिमा ने उस औरत को भी अपना परिचे दिया और बुढ़ी औरत ने पुर्णिमा से कहा कि यहाँ पर सभी पूजा पाठ करने के लिए आते हैं लेकिन मंदिर की साफ सफाई करने के लिए कोई नहीं आता इसलिए तो मंदिर की और चबूत्रे की साफ सफाई कर दो तो पुर्णिमा ने कहा ठीक है माता जी पुर्णिमा मंदिर की और चबूत्रे की भी साफ सफाई कर देती है बुड़ी औरत ने पुर्णिमा से कहा कि नदी परशनान करने तो सब आ जा लेकिन यहां की साफ सफाई कोई नहीं करता इसलिए तुम इस किनारे की भी साफ सफाई कर दो पुर्णिमा तो पुर्णिमा ने कहा ठीक है माता जी वहां की भी साफ सफाई में कर देती हूं उस बुड़ी अम्मा के पैर दबा देती थी पुर्णिमा और कहती है कि मा जी और क पहुँच जाती है और वहां अपने माईके के घर पहुँच जाती है वहां पर पूर्णिमा के भाई और भावी उसे देख कर बहुत खुश होते हैं और वे पूर्णिमा की बहुत खातेरदारी करते हैं और उसे बहुत सारी बाते करते हैं और कहते हैं कि बच्चों को भी पड़े और खाने पीने की बहुत सी चीजें दी और कहा कि तुम बहुत दिनों के बाद आती हो पूर्णिमा की भावी ने यह फैला पूर्णिमा के हाथ में दे दिया और कहा कि जाओ और जल्दी वापसाना इसके बाद पूर्णिमा वहां से ससुराल के लिए रवाना हो गई और उसी की नदी के किनारे पहुँची और नाव में बैठ कर दूसरे किनारे पर उतर गई वहां पर उतरने के बाद वहां पर उसने एक बुढ़ी अम्मा विली जो की साक्षात गंगा माईया थी और बुढ़ी अम्मा ने पूर्णिमा को एक थैला दिया और कहा कि इसे तुम अपने घर लेकर ही खोलना अब पुर्णिमा के पास बहुत पहले ही थैले हो चुके थे उन्हें लेकर पुर्णिमा वहां से रवाना हुई और आगे कुछ दूर चलने पर काली मा का मंदिर आया पर काली मा बुड़ी औरत के रूप में बिराजमान थी उसने कहा कि मा बेटी पुर्णिमा पुर्णिमा ने कहा हा मा जी मैं आ गई तो काली मा ने कहा कि उसे एक थैला दिया और कहा कि तुम इस थैले को अपने घर जा कर ही खोलना अब पुर्णिमा के पास तीन थैले हो गई थे तीनो थैली लेकर पुर्णिमा आगे बढ़ी कुछ दूर जाने पर शिवजी का मंदिर आया वहां बुढे बाबा के रूप में शिवजी स्वेम भी विराज मान थे बुढे बाबा ने कहा पुर्णिमा तुम वापस आ गई हो पुर्णिमा ने कहा जी बाबा मैं वापस आ गई हूँ बुढे बाबा ने भी पुर्णिमा को एक कैसे ले जाती उसने एक पुरानी साड़ी निकाली और उन सभी खेलों का एक गड़ा बना दिया और उसे सिर पर रख कर वहां से रवाना हो गई कुछ दूर चलने के बाद तुलसी मा जो बुढ़ी औरत के रूप में मिली थी उन्होंने कहा कि पूर्णिमा तुम आ गई पू पास पांच थैले हो गई पूर्णिमा वहां से रवाना हो गई तो वापिस घर पहुंच कर पूर्णिमा के बच्चों को नीचे रखा और सबसे पहले अपने माईके का थैला खोल कर देखने लगी उसमें बच्चों के लिए अच्छे अच्छे कपड़े, खाने पीने की च अब पूर्णिमा ने दूसरा थैला खोला तो उससे जो मा गंगा ने दिया था उसमें धेर सारे हीरे जवारा सोने चांदी आदी थे इसके बाद अब पूर्णिमा ने तीसरा थैला खोला जो की काली मता ने उन्हें दिया था उसमें बहुत सारे सोला शिंगार का समान भरा हुआ था इसके बाद पुर्णिमा ने चोथा थैला खोला तो जो की उने भगवान शिव ने दिया था उसमें बहुत सारा धन संपदा भरी हुई थी और बहुत सारी खोशियां भरी हुई थी इसके बाद अब पुर्णिमा ने पांचवा थैला खोला जो उसे तुलसी मा ने दिया था। उसमें चावल, दाल और सात प्रकार की खाने की चीजों से भरा हुआ था। अब पूर्णिमा के घर में किसी भी चीज की कमी ना थी। उसका घर भी धन-धान्य से भर गया और परिपूर्ण हो गया। अब पूर्णिमा और उसका परिवार सुख से जीवन व्यती अब पूर्णिमा के मन में विचार आया कि क्यों ना शिवजी की कथा कराई जाए और शिवजी की कथा का एक कारेकरम रखा जाए पूर्णिमा ने गाओं के सभी लोगों को निमंतरन भेजा और घर घर जा कर सभी लोगों को बुलाया पूर्णिमा अपनी बहन अमावस्या के के लिए अपनी घर पर बुलाया, जब अमावस्या पुर्णिमा के घर शिव जी की कथा में गई, तो उसने देखा कि पुर्णिमा के घर में किसी भी चीज की कोई कमी ना थी, इतना सारा धन दौलत देखकर अमावस्या आश्चर्य चकित हो गई और उसने पूर्णिमा से कहा कि तुम्हारे घर में इतनी धन दौलत कहा से आया पूर्णिमा ने कहा देखो बहन तुमने शिवजी की कथा मैं मुझे नहीं बुलाया था फिर मी मैं चली आई और तुमने मुझे प्रशाद तक भी नहीं दिया और मेरी गरीबी का मजाक भी उड़ाया उसके बाद मैं अपने घर आ गई और घर आते हुए मन ही मन सोच रही थी कि माईके जाऊंगी और मैं अपने माईके को चली गई जो कुछ घटना इस बीच हुई सभी घटनाएं अपनी बहन को अमावस्या को बता दी तो अमावस्या कहती है कि तुम भी मुझे प्रशाद मत दो मुझे डांट लो लेकिन पूर्णिमा ने कहा कि यह तो भगवान का प्रशाद है मैं तो सब को दूँगी और तुम्हें भी दूँगी फिर भी अमावस्या ने प्रशाद नहीं लिया और वह सीदे अपने घर को चली गई घर जाकर अपने बच्चों से कहकर वह भी अपने माईके को जाने को तयार हो गई माईके के लिए निकली और उसे भी रास्ते में चलते चलते तुलसी मा मिली जो की चबूत्रे पर बुढ़ी अउरत के रूप में बैठी थी बुढ़ी अउरत ने अमावस्या से कहा कि बेटी तुम कौन हो और कहा जा रही हो अमावस्या ने अपना परीचे देते हुए कहा बुढ़ी मा ने कहा कि बेटी ये तुलसी का पौदा सूख रहा है तुम इसमें थोड़ा पानी डालकर इसे सुीच दो और इस चबूत्रे को भी साफ सफाई कर दो इस पर अमावस्या ने कहा कि बुढ़ीया तुझे दिखाई नहीं दे रहा है कि मैंने इतनी महंगी साड़ी पहन रखी है ये गंदी हो जाएगी ऐसा करके वहां से चली गई उनके जाने पर उसे भगवान शिव का मंदिर मिला जिसे उसने वैसे ही कहा उसके बाद आगे जाने पर काली माता का मंदिर मिला जिससे भी उसने सारी बातें कह सुनाई आगे जाने पर गंगा मिली जिसे भी उसने यही सब कह दिया और आगे को चली गई इसके बाद अमावस्या जब नाव में बैठने लगी तो उसे नाव में फूलों की जगा कांटे भरे हुए मिले जो उसके पैरों में चुब रहे थे किनारे पर उतर कर बहां अपने माई के चली गई और वह बहां से अपने भाई भावियों ने देखा उसे तो मन ही मन कहने लगे की काम की नाकाज की धाई मन अनाज की अब आ ही गई है तो ठीक है पूर्णिमा तो हमारे कामों में हात बटाती थी यह कोई काम भी नहीं करेगी और उसे खाना भी खिलाना पड़ेगा बनाकर खा पी कर सो जाएगी और अमावस्या जब सुभा उठी और अपने भावियों से कहा कि मैं अपने ससुराल जा रही हूँ उन्होंने कहा ठीक है जाओ अमावस्या बोली पूर्णिमा को तो तुमने एक थैला दिया था और मुझे कुछ नहीं दोगी बूढी अमा ने कहा कि तुम घर जाओ थैला तुम्हारे घर पर ही पहुंच जा इसके बाद आगे जाने पर उसे काली माता मिली जिसने भी अमावस्या को यही कहा कि आगे जाओ और तुम्हारा थैला घर पर मिल जाएगा और भगवान शिव मिले जिन्होंने भी अमावस्या से यही बात की आगे जाने पर तुछी मा मिली सभी ने अमावस्या से यही कहा कि तुम घर जाओ, थैला तुम्हारे घर ही पहुंच जाएगा अमावस्या अपने घर पहुंच गई, आंगन में उसने देखा कि वहाँ पर पांच थैले पड़े हुए हैं अमावस्या ने मन ही मन सोचा कि अब तो मेरे पास भी बहुत सारा धन और दौलत आ जाएगी जल्दी जल्दी उसमें सभी थैलों को खोला किसी में मिट्टी थे, किसी में पत्थर थे, किसी में कंकर थे, किसी में कोईला था उसे माईके से भी कुछ नहीं मिला इन थैलों में कुछ भी नहीं था अम अवस्या दोड़ी हुई पुर्णिमा के घर गई और कहती है कि तुमें तो सब कुछ मिल गया मुझे तो कुछ भी नहीं मिला आखिर क्यों तो पुर्णिमा कहती है जब मैं अपने माई के जाती हूँ तो अपनी भावियों के साथ काम में हाथ बटाती हूँ उनके साथ मिलकर काम करती हूँ लेकिन तुम ऐसा नहीं करती हो उनकी इज़त भी नहीं करती हो इसलिए वे तुमें भला क्या देंगी इसके बाद तुमने गंगा मैया को भी ठुकरा दिया, काली माता को भी ठुकरा दिया, भागवान शिप को भी तुमने ऐसे जवाब दिया, इसलिए उन्होंने भी तुमें कुछ नहीं दिया, आम आवस्या कहती है कि बेहन, तुम मुझे माफ कर दो, मैंने तुम पर हमेशा ही अत्याचार किया है, मुझे कुछ नहीं मिला, तो कोई बात नहीं, मैं भी भगवान की भक्ती करूँगी और सब कुछ प्राप्त कर लूँगी, मुझे इन सब चीजों का रहसे बताओ, पुर्णिमा ने कहा कि तुम तीन सूत्र का ज्यान ले लो, और उसकी कथा करना, पहले सूत्र में दया मांग हैं, इनको अपने ह्रदय में बसा लेना, मैंने भी यह तीन सूत्र ही अपने जीवन में अपनाए हैं, और सच्चे मन से भगवान की भक्ती पूजा पाठ की है, फिर भगवान ने मुझे यह सब कुछ दिया है, और तुम्हारे पास जो कुछ था, वह भी सब खतम हो गया है इसके बाद अमावस्य अपने घर को चली गई और भगवान की पूजा पाठ करने लगी, भगवान शिव से उसने माफी मागी और गौमाता की सेवा भी की और दूसरों की भी मदद करने लगी, बोलो लक्ष्मी नारायन भगवान की जै, उमापती महादेव की जै, गंगा म पहिया की, जै